है आप सभी का मेरे YouTube channel में। इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं एक नई अपडेट के बारे में बिहार जमीन सर्वे से संबंधित। बिहार जमीन सर्वे बिहार में शुरू हो चुका है और बिहार जमीन सर्वे हो जाएगा तो उसके बाद क्या होगा, तो देखिए बिहार jameen card के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं। जैसे राशन कार्ड के बारे में आपने सुना होगा, आधार कार्ड के बारे में सुना होगा, वोटर कार्ड के बारे में सुना होगा, वैसे ही आप एक नया नाम सुनेंगे बिहार jameen card. तो चलिए इसके बारे में मैं आपको पूरी जानकारी देने वाला हूं कि बिहार jameen card क्या है और इसे कैसे बनवाएं और क्या प्रक्रिया रहने वाली है, कैसे आपको बिहार jameen card मिलने वाला है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें क्योंकि एक लाइक आपको बहुत मोट-, मुझे मोटिवेट करता है वीडियोस बनाने के लिए और मैं अच्छे अच्छे जानकारी अपने चैनल पर देता हूं और सटीक जानकारी देता हूं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। बिहार jameen card सर्वे के बाद राशन कार्ड की तरह मिलेगा jameen card, बस कुछ बातों का ध्यान रखना होगा आप लोगों को। चलिए जान लेते हैं क्या दाखिल खारिज के आधार पर, ठीक है, दाखिल खारिज के आधार पर, चलिए दाखिल खारिज के आधार पर लिखित रूप से डेटा अपडेट तो होता है, लेकिन नक्शा, नक्शा इससे छूट जाता है। कई बार एक ही ज़मीन को कई लोगों के बेचने की शिकायत आती है। इन्हीं सबको दूर करने के लिए सर्वे किया जा रहा है। भू स्वामी को अपनी ज़मीन का स्वघोषणा पत्र देना होगा, इसमें ज़मीन पर अपना हक उन्हें दर्शाना होगा। यहाँ पे ये बताया जा रहा है कि, अ, बिहार में भूमि सर्वे क्यों किया जा रहा है, तो आप ये जान गए कि क्यों किया जा रहा है। अगली बात करते हैं, देखिए विशेष भूमि सर्वेक्षण Land survey in Bihar की प्रक्रिया शुरू हो गई है। गांव में ग्राम सभा कर लोगों को इसकी जानकारी दी जा रही है। बताया जा रहा है कि यह सर्वे कितना अहम है, भविष्य में भूमि विवाद की समस्याएं इससे, इससे कैसे न्यून हो जाएंगी। अब बात करते हैं विशेष, अ, सर्वेक्षण के में सभी दस्तावेजों का सत्यापन होने के बाद लोगों को खतियान की कॉपी के अलावा jameen card भी दिया जाएगा। देखिए एक नया वर्ड आपको सुनने को मिल रहा है, ration card, voter card, Aadhaar card आपने सुना होगा। आज से आप ये भी सुन रहे हैं एक नया वर्ड jameen card, ठीक है, दिया जाएगा। ये राशन कार्ड की तरह इस, अ, राशन कार्ड की तरह इस jameen card में पूरा विवरण रहेगा, उसमें ज़मीन का नक्शा भी होगा। देखिए जैसे आपका राशन कार्ड होता है, राशन कार्ड में क्या होता है, आपका नाम रहेगा, मतलब राशन कार्ड धारी का नाम रहेगा, पूरे परिवार का नाम रहेगा, आपका आंगनबाड़ी का नाम रहेगा, वार्ड का नाम रहेगा, सब कुछ लिख-, लिखा रहता है। जैसे आधार कार्ड है, आपका नाम, आपका पिताजी का नाम, आपका जन्म तिथि, आपका, अ, जो भी आपका एड्रेस है उसमें पिन कोड ऐसे लिखा रहता है। वैसे ही जो आपका jameen card बनेगा, जो आपका jameen card बनने वाला है, तो jameen card में क्या लिखा रहेगा, तो देखिए jameen card में, अ, ज़मीन के जो भी, अ, मालिकाना हक वाले हैं, जब उनका रैयत का नाम लिखा रहेगा, जमाबंदी संख्या लिखा रहेगा, खाता लिखा रहेगा, प्लॉट लिखा रहेगा, रकबा लिखा रहेगा, चौहद्दी लिखा रहेगा और इससे संबंधित आपका एक नंबर रहेगा jameen card का। ठीक है, अब चलते हैं, बात करते हैं कि इसमें jameen card तो आपको मैंने बता दिया। jameen card देखिए ये कब मिलेगा मैं आपको बता देता हूँ। ये भूमि सर्वेक्षण शुरू हो गया है। भूमि सर्वेक्षण पूरा होने के बाद आपको राशन कार्ड की तरह एक jameen card मिलेगा, जिसमें क्या-क्या लिखा रहेगा वो आपको मैंने बता दिया है। तो ये प्रक्रिया है, आपका भूमि सर्वेक्षण शुरू हो चुका है। भूमि सर्वेक्षण से संबंधित मैं बहुत सारे वीडियोज़ अपलोड कर दिया हूँ और मैं लगातार जितनी भी दस्तावेज लग रहे हैं उस दस्तावेज से संबंधित किन दस्तावेज को कैसे जुटाना है, कैसे डाउनलोड करना है, कैसे नेट पे मिलेगा, कैसे अंचल में बनवाना है, कैसे पंचायत में बनवाना है, सभी के बारे में एक एक करके जानकारी दे रहा हूं। तो आप मेरे वीडियोस पे बने रहें और मेरी वीडियोस को लगातार देखते रहें। किसी भी प्रश्न का, सभी प्रश्नों का जवाब आपको मिलेगा, आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आपका सब काम हो जाएगा। तो विशेष भूमि सर्वेक्षण से संबंधित ये जानकारी है। अब आपको मिलेगा jameen card. तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।